हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रतिभा, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे नए तरीके से बहुत ही टेस्टी धनिया और टमाटर की चटनी। अगर आपको मेरी आज की Recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इस चटनी को बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई में वन टेबल स्पून की जितना ऑयल डाला हुआ है। ऑयल गर्म हो जाएगा, आधा छोटी चम्मच हम इसमें उड़द दाल डालेंगे जो कि तड़के वाली दाल होती है, और आधा चम्मच ही हमने इसमें चना दाल डाली हुई है। तो दालों को हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, हल्का गुलाबी होने तक इसे भूनना है। अब हम इसमें डाल देंगे सात से आठ करी पत्ते। यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज को हमने इस तरह से काट लिया हुआ है। तीन लहसुन की कलियाँ हैं वो भी डाल देंगे। एक सूखी लाल मिर्च को हमने इस तरह से तोड़ के डाला हुआ है। तीन हरी मिर्च डाली हुई है। तो तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जितना तीखा आपको पसंद हो उसी हिसाब से आप मिर्च की क्वांटिटी रखें। ये देखिए, हल्का सा हम प्याज को हल्का सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ टमाटर और थोड़े से नारियल, कच्चा नारियल जो होता है उसको इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े में काट लिया हुआ है वो डाल देंगे। इससे इस चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। बस हमें इसे हल्का सॉफ्ट होने तक भूनना है। तो नमक डाल देंगे, हमें इसे बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, बट ये हल्का सा कुक हो जाना चाहिए। तो ये देखिए, इस तरह से लगभग मैंने इसे एक से डेढ़ मिनट तक इसे कुक कर लिया हुआ है। अब हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती। तो काफ़ी सारा हरा धनिया डाल देंगे। आजकल मार्केट में फ्रेश हरा धनिया बहुत आसानी से मिल जाता है और धनिया जो होता है वो हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि एक सुपर फूड है। तो देखिए, बस इस तरह से धनिया डाल के इसे हल्का सा भून लेना है। इसके बाद हम इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे एक मिक्सी के जार में निकाल करके इसको पीस लेंगे। तो आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं पीसते टाइम। ये देखिए, हमने इसे जार में निकाल लिया हुआ है। इसी के साथ हम इसमें एक टुकड़ा ये इमली का डालेंगे, इससे कि इसमें अच्छी सी खटास आएगी। अगर आपको खट्टा कम पसंद है तो कम डालिएगा। तो लगभग टू टेबल स्पून के जितना मैंने इसमें पानी डाला हुआ है, इसे हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। वैसे तो टमाटर खट्टा होता है, बट मुझे ये चटनी थोड़ी सी खट्टी तीखी चटपटी अच्छी लगती है, इसलिए मैंने इसमें इमली डाली हुई है। इमली की जो खटास होती है इस चटनी में बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए, इस तरह से हमने इसे पीस लिया हुआ है। अगर आपको पतली चटनी पसंद है तो थोड़ा सा आप इसमें पानी और डाल लीजिएगा। ये देखिए, चटनी पिस गई है हमारी, हम इसे निकाल लेंगे। बट अभी हम इसमें एक तड़का लगाएंगे। आप चाहें तो इस चटनी को ऐसे ही खा सकते हैं, बट अगर इसमें एक तड़का लगाएंगे तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसके लिए यहाँ पर हमने एक चम्मच तेल को गरम किया हुआ है। एक चुटकी की जितनी हींग डाल देंगे और आधा चम्मच डालेंगे उड़द दाल और एक चौथाई छोटी चम्मच मैंने इसमें राई डाली हुई है। जैसे ये अच्छे से तड़क जाएगा, ये तड़का हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इस तड़के में करी पत्ता भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने काफ़ी सारा करी पत्ता पहले ही डाल दिया था। तो ये हमारी idli dosa के लिए एकदम नए तरीके की चटनी बनके तैयार है। Recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।